ये वीडियो में मैं बताऊँगा कैसे आप RTGS से पैसे टांसवर कर सकते हो ठीक है ये वीडियो पर बने रही है ये वीडियो को स्क्रीप करके मत देखना अगर आप स्क्रीप करके देखोगे तब आपके पास complete information नहीं पहुच पादी चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं ठीक है या आपको डैसे फिले देख सकते हैं ठीक है अप्टे फ्रेंड्स से पैसे भीजने के लिए सबसे पहले आपको जो टांजिशन का option दिखर है इस पर हमें हमें जाना है और इसके अंदर एक दूसर आप्शन है रहा है टांसफर टू अधर बैंक इस पर हमें जाना है और उस यह entry तभी आती है जब आप beneficiary account number add करते हो किसी कर ठीक है तो मैंने पहले वीडियो में बता रहा है आप आप आज आके देख सकते हो कैसे beneficiary account number add करते हैं ठीक है और कैसे इसको verify करते हैं ठीक है beneficiary account number choose करने के बाद friends यहापर आपको amount enter करनी पड़ेगी friends एक चीज़ में बता दू अगर आप इसको एक रुपय भीजोगे ना किसी भी user को test करने के लिए यह और नहीं आ जाएगे please use nft ips as mode of payment since the amount enter is less than two lakhs रुपीज यह कह रहा है मतलब जो कम से कम हम आटेजियस से ना दो लाख रुपय ही बेच सकते हैं अगर आप एक रुपय भे जाता है कि मतलब बड़ी amount भीजने के लिए ठीक है आटेजियस का पुरा name क्या होता है friends real time gross settlement ठीक है इसको offline और online दोनों भीज सकते हैं चाहे आप इसको bank से भीज सकते हैं पैसे चाहे आप online transfer कर सकते हो आटेजियस से ठीक है इसमें कोई charges नहीं लगता जब आप इसको पैसे भीजते हो ना यह बिल्कुल free होता है ठीक है और इसमें जो time लगता है ना friends पैसे भीजने में 30 मिनट लगता है ठीक है मतलब 30 मिनट के अंदर आपके पैसे transfer कर दे जाएंगे दूसरे bank account में ठीक है और friends जो इसकी service availability होती है आप आपको कहो जब आप जब बैंक की holiday होता है य और उसका एक फायदा ये भी है अगर बैंक की holiday हो या government का holiday हो ना वो तब भी उसमें काम करता है तब भी आपके पैसे transfer कर दिया जाते है ठीक है आई MPS use करके friends अपने channel app crafting hub पर में हमेशा genuine videos लाते रहता हूं कोई भी video मेरी fake नहीं होती है कि friends अगर आप भी हमारे channel पर नए है ताकि आप वह मिस ना कर पाए तूल एक रुपी लिख लिए मैंने यह पर ठीक है उसके बाद continue बटन पर किलिक कर दे दे कि friends वह एरर हच चुकी है invalid amount वाली जो आ रही थी उसके बाद friends यहापर आपको transition password लिखना होगा ठीक है और one time password लिखना होगा एक OTP आयका आपके तरू बताए ये वीडियो कैसी लगी चली friends मिलते हैं नेक्स वीडियो में have a nice day